ये मेरे परिवार में क्या बोली उन्हों ने मुझे चुना ये मोधी जी को चुना एक ही बात है छोटा सा च्छतिस गड़ है च्छतिस गड़ में हमारे समान लोग है जिस पे प्रधान मंत्री जी ने बहुत भरोसा किया है अगर मेरम निदर भी ने लगी तो बहुत बड़ी टकर दे सकती है सभी पाटियों को करीबन 25-50 सालों से इनके कंपनी है जिसको इन लोग चला रहे हैं करीबन 4-5,000 वरकर्स महां काम करते हैं मतलब 5,000 पड़िवार हम चला रहे हैं भाजपा ने अपनी सुची गोशित की वैशाई नगर से रिके सेन को पत्यासी बनाया लेकिन आज यहां पर जैन सलाब उमर पड़ा है संगीता खेतन शा के घर में जी हां यह संगीता केतन सा वह महिला है जिन्होंने कुछ मेहने पहले भासपा जुएन की थी प्रधानमंति नरेंद्र मोदी की रिती रिती से प्रभाईत होकर और कहीं ने कहीं उनका नाम भी चल रहा था कि टिकेट की दौड में वह सामिल है लेकिन उन्हें कई बार इंका वैशारी नगर बन पाएगा क्योंकि उनकी उम्मीदे हैं इन संगीता जी से कि वो अगर उनके साथ में जूडती है अगर वो उनके साथ खड़े हैं उनको संघस करने के लिए और यहां पर जो जन्भावनाय है आप देख सकते हैं भीड के माध्यम से कि लोग अचानक यहा अगर चुनाव लड़ना चाहेंगे तो भी उनके लिए काम करेंगे संगीता केतंसा ऐसा नाम जो बिजनेस उमन के नाम पर पूरे अंतराश्टी स्तरपा जाना जाता लेकिन वैशाली नगर की विदान सभाक्षेत्र में महिलाएं हैं चाह बच्चे हो युवा हो उनके लि जो हाथ से मेरे चैरे पे रंग को मिटा रहें यह प्यार है यह प्यार बच्चों का यह प्यार माताओं का भावियों का बहनों का यह जो है इन्होंने कभी दीदी बोला और कभी मैडम बोला कभी छोटी बहन की तरह कभी बेटी की तरह यह प्यार उनका हम कभी नहीं भूल ले देंगे हमेशा आप लोग के साथ खड़े थे खड़े हैं और खड़े रहेंगे पात जब पार्टी के आई थी आप भाजपा जोइन किया उसके पहले अपसमास से वह से जूड़ी है तो किसी ने किसी तरीके से लोगों को में एक उम्मीद थी कि कहिने के पार्टी आपको मौका देगी विधान सबस्वा चुनाओ लड़ने के लिए लेकिन अब प्रत्यासी गोशित हो चुके हैं लोगों की उम्मीद अभी भी खतम नहीं हुई क्या कहना चाहेंगी कभी नहीं खतम होना चाहिए हम हमेशा उनके साथ रहे हैं मुझे अपने यश्यश्वी प्रद सब्सक्राइज वा प्रत्यासी गोड़ने कहले हैं मुझे जूना ये मुझे चुना यहां बनेती करेसिक वह सबढसे हैं और Cris की आता इसनक्तरि stressful सब्unn experts थाुक्त ब्रत्यावार के सबक्राइए हैं enterprises की जिए ने चाहें लिकोगों से क्राइए हैं म०्ण यहीं करेकिए यहां पर लोग लगाता नारे लगाया थे कि आप संगस केजिए आपके साथ लोग हैं तो क्या कहना चाहेंगे क्या असल लगता है कि आपको कि इनकी उम्मीदों के लिए आपको एक स्टेप साथ आगे बढ़ाना पड़े हैं कदम मैं यह तो बोलूगी कि मैंने तो कदम 14 मार हम सभी का देशित में काम करने का हमारा मन है और हमारा भारत बहुत आगे जाएगा छोटा से 36 गड़ है 36 गड़ में हमारे समान लोग हैं जिस पे प्रधान मंत्री जी ने बहुत भरोसा किया है मुझे उम्मीद है कि वो इन सभी के प्यार और इन सभी के जो महत्व कानशाए हैं उनको समाझ सकेंगे और अच्छा सही निर्णय लेंगे लिये हैं और हमेशा लेते रहेंगे लिए बिल्कुल यह होती है एक पार्टी निष्ठा की बात कि जो निर्णय लिया है का संगठ जाते हैं जो हमारी जिंदेगी में पहली बार आला है है यह हमारे सही है आप क्या कहना चाहेंगे, टिकेट तो किसी औरको मिला हुआ हैं तो आप क्या लगता है दीदी को आना चाहिए तो आप लोग मना लोगे दीदी को लगता है। सब्सक्राइब करें अब दब्दवाइब काफी ज्यादा पब्लिक यहां पुरी बशाइल नेगर में हर जन जन लोग उनको जानते हैं अगर मेंडम को टिकेट यहां से मिलता तो जरूर भाजबा के सीट फिक्स उरती उनके नाम पर लेकिन अब टिकेट नहीं मिले तो आगे आप लोग क्या चाहते क्या वो नेदली लेंगे चुनाओं अगर मेरम नेदली तो बहुत बड़ी टकर दे सकती है जब बाटियों को अब इस्वास बिल्कुल यहां पर चुनावी माहल तो बात चुनाओं की भी होती है तो कहीं ने कहीं लोगों की जन्भावना है जन्वा सालाब जो एक होता है कि आप अपने नेता को वो हर समय आगे रखना चाहते हैं इस तरीके से क्योंकि अगर पार्टी ना दे तो आप सतंत उम्मीदवार के रूपे भी सामने आते तो लोग उनकी मदद करते हैं आप क्या कहना चाहेंगे संगीता देदी को सपोर्ट करने के लिए हम लोग बीजेपी फॉलावर्स हैं और हम सब दिन सपोर्ट किये हैं बीजेपी का बस इस वार का जो इनका जो उमिदवारा है वह में ना पसंद है और हमारी जैसा कि आज देखा जा रहा है कि एक इंडर्स लिस्ट हैं जो कि सब्सक्राइब करने के लिए हैं और जैसा कि अभी देखा गया 6 मेने में साल बार से इतना लंबा इनको टीकट ना देके विजेपी ने बहुत गलब दिसीजन भी है बिल्कुल नाराजगी जाहिर सी बात है कि जब बात बाहु बली की होती है तो चुकि उद्योगपती घर सब्सक्राइब करें लोगों की जो इच्छा है वह यहां पर यहां है कि वह निदली चुनाव लड़े पर अभी तक उन्होंने कोई ऐसी चुनाव लड़ने जारी पर माहूल को देख करके कुछ भी कहा जासकता है कुछ भी कया लगा जासकते हो सकता आने वाले समय में इंकाम मन भी बदले पर फिलहाल वह अपने बात पर कायम है कि वह प्रधानमंती जी की मीति रीति के साथ में खड़ी है और भाजपा के नेने के साथ में खड़ी है कोमल धने सर आईबिशी 24 विलाई